नमस्कार, Niti's Cooking में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी न्यूट्रिशियस स्नैक्स लेके आई हूँ और वो है beetroot के कटलेट्स। गर्मा गर्म beetroot स्नैक्स बाहर से एकदम करारे करारे कुरकुरे और अंदर से एकदम नरम और खाने में जितने ज़्यादा टेस्टी है ना उतने ज़्यादा हेल्दी तो हैं ही सही, बच्चे भी आराम से इन्हें खाएंगे। तो चलिए आज एक नया फ्लेवर टेस्ट कर लेते हैं। Beetroot cutlets बनाने के लिए मैंने ये दो beetroot लिए, एक मीडियम साइज़ का और एक स्मॉल साइज़ का है। 250 ग्राम इनका वेट है। इनको सबसे पहले आप छील लीजिए और उसके बाद अच्छे से पानी में इनको धो लीजिए क्योंकि इसमें मिट्टी वगैरह लगी रहती है। और उसके बाद बारी आती है इसको ग्रेट करने की। Beetroot को अगर हम ग्रेट करके और फिर इसके कटलेट्स बनाते हैं तो बहुत ही अच्छे बनते हैं। आप चाहें तो इसको हल्का सा बॉईल करके इसका पल्प भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने एक बाउल भर के beetroot लिया है ग्रेट किया हुआ और एक बाउल ही मैं ये ग्रेट किया हुआ पोटैटो ले रही हूँ उबला हुआ। जब भी आप कटलेट्स में उबला हुआ आलू यूज़ करें तो ध्यान रखें कि कम से कम दो तीन घंटे पहले ही आलू को बॉईल कर लीजिए और इसका मॉइस्चर थोड़ा सा निकल जाना चाहिए इसमें से, तभी कटलेट्स बहुत अच्छे होते हैं। देखिए खिले खिले आलू हैं बिल्कुल, वरना क्या होता है मिक्सचर थोड़ा गीला गीला हो जाता है तो कटलेट का शेप अच्छे से नहीं आता और कटलेट अच्छे से बन नहीं पाते। अब इसमें मैं डाल रही हूँ हाफ कप मटर, या तो आप फ्रोज़न मटर ले लीजिए या फिर मटर को हल्का सा पाँच मिनट के लिए ब्लांच कर लीजिए। मटर डालने से कटलेट्स और भी ज़्यादा न्यूट्रिशियस और हेल्दी हो जाएंगे। अब इसमें मैं डाल रही हूँ चौथा एक कप बारीक कटा हुआ प्याज और दो इंच अदरक जिसे मैंने ग्रेट कर लिया है बारीक बारीक, और इसके अलावा लगभग चार हरी मिर्चें बारीक कटी हुई। अब बाइंडिंग के लिए जो खाना खाने वाली चम्मच होती है, दो चम्मच भर के मैं बेसन डाल रही हूँ। इससे एक तो बाइंडिंग अच्छी हो जाएगी और टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा बेसन का। आप इसके अलावा और भी कई सारी चीज़ें हैं, जैसे कि आप इसमें ब्रेड क्रम्स मिला सकते हैं अगर आपके पास है तो, और वैसे भी कटलेट्स के लिए ब्रेड क्रम्स तो चाहिए ही, तो आप ये भी मिला सकते हैं। फ्रेश ब्रेड भी आप इसके अंदर मिक्स कर सकते हैं, या थोड़ी सी मैदा, कॉर्न स्टार्च पाउडर भी आप बाइंडिंग के लिए यूज़ कर सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। पहले तो डाल देंगे नमक स्वाद के अनुसार, मैं टू टेबल स्पून डाल रही हूँ। वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, टू टेबल स्पून लाल मिर्च का पाउडर। मैं थोड़े से स्पाइसी बना रही हूँ, आप चाहें तो कम कर सकते हैं। और वन टेबल स्पून कोरिएंडर पाउडर, धनिया, और वन टेबल स्पून अमचूर पाउडर। थोड़ी सी खटास के लिए आप नींबू का रस भी यूज़ कर सकते हैं। वन टेबल स्पून मैं ले रही हूँ भुना हुआ जीरा, वन टेबल स्पून गरम मसाला और वन टेबल स्पून चाट मसाला, थोड़ा सा इसको चटपटा बनाने के लिए, ये तो स्नैक्स में बहुत ही ज़रूरी है। अब इसके बाद खूब सारा कटा हुआ हरा धनिया डाल लीजिए इसमें। मैंने इतने सारे मसाले डाले हैं। अब आप सोचिए कि ये जो हम कटलेट्स खाएंगे ना तो ये बिल्कुल पता ही नहीं चलेगा कि ये beetroot के कटलेट्स हैं। और बच्चे जो beetroot खाना बिल्कुल पसंद नहीं करते हैं ना, वो तो बहुत ही आसानी से इनको खा सकते हैं। अच्छे से सभी चीज़ों को बढ़िया से मिक्स कर लीजिए, बाइंडिंग बढ़िया होनी चाहिए इसकी। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मिक्सचर थोड़ा गीला गीला है तो आप इसमें ब्रेड क्रम्स वगैरह और मिला सकते हैं। देखिए ऐसा थिक मिक्सचर होना चाहिए, तभी कटलेट्स एकदम परफेक्ट बनते हैं। बिल्कुल डो जैसा दिख रहा है ना ये हमारा मिक्सचर। बस अब इसमें से थोड़ा सा मिक्सचर ऐसे हाथ में लीजिए और पहले इसको इस तरह से गोल गोल कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा सा इसको फ्लैट करके चपटा कर लीजिए। देखिए इस तरह से पैटीज जैसा बना लीजिए।
अगर आप इसको पैटीज जैसा शेप नहीं देना चाहते हैं तो आप अपने हिसाब से इसको रोल करके और सिलेंडर शेप भी दे सकते हैं। जैसा आपको शेप पसंद हो, जैसे बच्चों को हार्ट शेप भी बहुत पसंद आता है तो आप उसको हार्ट शेप भी दे सकते हैं कटलेट को। कटलेट्स तो आपके मनपसंद के शेप होने चाहिए, जो बच्चों को पसंद हो बिल्कुल वैसे ही बना लीजिए। मैं इनको थोड़ा सा पैटीज शेप बना रही हूँ। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारे कटलेट्स तो अभी हाल बन करके आधे तैयार हो चुके हैं। अभी इनको फ्राई करना बाकी है। देखिए मैंने अभी एक लॉट तलने के लिए तैयार किया है खाली, और उसके बाद मैंने ये कोटिंग करने के लिए ब्रेड क्रम्स लिए हैं। अब देखिए ये जो मेरे कटलेट्स हैं ना, इनमें हल्का हल्का ऊपर थोड़ा सा मॉइस्चर दिख रहा है। इसका मतलब ब्रेड क्रम्स आराम से इसके ऊपर कोट हो जाएगा, चिपक जाएगा और गिरेगा बिल्कुल नहीं। इसीलिए मैं इसको कॉर्नस्टार्च स्लरी में डिप करके कोट नहीं कर रही हूँ बिल्कुल भी। लेकिन अगर आपके कटलेट्स बहुत ज़्यादा ड्राई ड्राई से हों ऊपर तो आप कॉर्न स्टार्च की स्लरी बना लीजिए और उसके बाद इनको ब्रेड क्रम्स में कोट कीजिए। एक्स्ट्रा ब्रेड क्रम्स जो है उसको थोड़ा सा ऐसे झाड़ दीजिए ताकि तेल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। देखिए बिल्कुल अच्छे से कोटिंग हो गई है। देखिए एक बात बताऊं आपको, जब आपका काम चल रहा है तो ज़बरदस्ती काम को फैलाना भी क्यों, कितनी अच्छी से कोटिंग हो गई है तो फिर कॉर्न स्टार्च स्लरी बना करके काम को क्यों बढ़ाना। कॉर्न स्टार्च स्लरी बनाने से काम बेवजह बढ़ जाता है, दो हाथों से काम करना पड़ता है। देखिए कितने बढ़िया एक कटलेट्स बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब इनको हम फ्राई करने की तरफ चलते हैं। मैंने इसमें बहुत ही कम लेवल का तेल लिया है, मीडियम फ्लेम पर इसे गर्म किया है। आप चाहें तो बहुत ही कम तेल में शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। और एक एक करके इसमें धीरे धीरे ये कटलेट्स डाल दीजिए। कटलेट्स फ्राई होने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इन्हें आप लो फ्लेम पर बिल्कुल मत फ्राई कीजिए वरना अंदर तक तेल पी जाते हैं। मीडियम से हाई फ्लेम तक कीजिए, कभी हाई कर दीजिए, कभी थोड़ी देर मीडियम कर दीजिए, इस तरह से करते रहिए। और दोनों तरफ से बढ़िया कुरकुरा होने तक इनको फ्राई कर लीजिए। कितने बढ़िया लग रहे हैं, देखिए कलर भी बहुत ही अच्छा आ गया है। तो मैं सोच रही हूँ अब इनको निकाल लिया जाए। ज़्यादा देर इनको फ्राई करेंगे ना हाई फ्लेम पे, वो भी तो एकदम काले काले से हो जाएंगे। तो चीज़ देखने में भी सुंदर होनी चाहिए। देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं ना। बस अब गर्मा गर्म इनको सर्व कर लेते हैं। ये लीजिए फ्रेंड्स, कुरकुरे क्रिस्पी और tasty nutritious healthy beetroot cutlets बनकर तैयार हो चुके हैं। सॉस और हरे धनिए की चटनी के साथ इनको सर्व कीजिए। बच्चों को पसंद हो तो आप इसमें थोड़ा सा पनीर ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। मैं आपको आइडियाज़ दे रही हूँ, चीज़ भी इसमें डाल सकते हैं, इससे इनका टेस्ट और भी बढ़ जाएगा। देखिए बाहर से देखने में सुंदर भी हैं और क्रिस्पी करारे करारे भी हैं। मैं आपको दिखाती हूँ अभी, चलिए आपको आवाज़ सुनाती हूँ। आ रही है ना बहुत बढ़िया क्रिस्पी वाली साउंड। अब तोड़ के भी दिखाती हूँ आपको। देखिए कितने मॉइस्ट है अंदर से और बहुत ही सॉफ्ट है, टेस्टी तो बहुत ही ज़्यादा है। मुझे तो बिल्कुल भी इसमें beetroot का स्वाद आया ही नहीं है। एक्चुअली मुझे भी beetroot बिल्कुल पसंद नहीं है खाना, इसलिए मैं ये कटलेट्स वगैरह बना लेती हूँ। ये लीजिए फ्रेंड्स, कैसे लग रहे हैं मेरे ये कटलेट्स, बहुत ही शानदार है ना। तो बस फटाफट से तैयारी कीजिए, गर्मा गर्म स्नैक्स बनाइए और चाय के साथ एंजॉय कीजिए। लेकिन उससे पहले मेरा वीडियो अगर अब तक अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को, और हाँ नोटिफिकेशन बेल प्रेस करके ऑल पर क्लिक ज़रूर कीजिए, तभी तो आपको सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलेंगे। Bye bye.